नमस्कार दोस्तों, INC TV पर आपका स्वागत है और इस वक्त हम पंजाब में हैं। पंजाब से एक बड़ी खबर है। सत्तर के दशक में एक फिल्म आई थी दुश्मन। उस फिल्म का एक मशहूर गाना था जो आज भी लोगों के जुबां पर रहता है और वो गाना था, सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से, खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से। गीत के बोल आनंद बख्शी साहब ने लिखे थे और इसे सुरों में पिरोया था किशोर दा ने। दोनों जब सच के लिए समाज में अलग जगा रहे थे, सबसे सच बोलने की अपील कर रहे थे, तब अपने अरविंद केजरीवाल जी बस तीन साल के थे। केजरीवाल जी का जन्म साल उन्नीस सौ अड़सठ में हुआ है और ये गाना उन्नीस सौ इकहत्तर का है। मेरे पास ऐसी कोई प्रामाणिक खबर नहीं है कि आनंद बख्शी साहब या किशोर दा की बालक अ, अरविंद केजरीवाल से उस वक्त मुलाकात हुई थी और उन्होंने पूत के पांव पालने में पहचानते हुए इस गीत के बोल लिखे थे। लेकिन इस गीत और केजरीवाल जी के बीच जो है तो वो कुछ क- तगड़ा वाला कनेक्शन है। केजरीवाल जी के पिछले राजनीतिक कर्मकांडों को भूल जाइए, पंजाब की देखिए जहां अभी उन्होंने सरकार बनाई है, उनके जीत के पीछे सबसे बड़ा हाथ अन्नदाताओं का रहा है। उसी अन्नदाताओं के खेत में हम हैं। केजरीवाल जी ने किसानों से ढेर सारे वायदे किए और किसानों ने भी उनके वादे पर एतबार करते हुए अपना पूरा समर्थन दिया। बदले में केजरीवाल जी के स्टैम्प सीएम भगवंत मान ने किसानों के साथ क्या किया? दो हज़ार से ज़्यादा किसानों के खिलाफ वारंट, संख्या में कुछ कमो बेशी हो सकती है। पूरे पंजाब में किसानों को जेल भरने के लिए निकले वारंट की गिनती इतनी आसानी से नहीं हो सकती है, लेकिन जो तमाम media संस्थानों की रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक दो हज़ार से ज़्यादा किसानों के खिलाफ वारंट निकला है। इन किसानों पर आरोप है कि इन्होंने बैंक और दूसरे संस्थानों से लिए ऋण का समय से भुगतान नहीं किया है, लिहाजा इन्हें जेल के सलाखों के पीछे भेजा जाए। अब यहाँ केजरीवाल जी ने किसानों से जो वादा खिलाफी की है उससे मैं फिर इस उलझन में फंस गया हूँ कि क्या वाकई आनंद बख्शी साहब और किशोर दा ने साल इकहत्तर में वो सब देख समझ लिया था जो केजरीवाल जी पचास साल बाद करने वाले थे। मेरी इस आशंका के पीछे गीत के वही बोल हैं जो केजरीवाल जी का हूबहू चरित्र चित्रण कर रहे हैं। गीत के बोल पर आप भी गौर फरमाइए। दामन में तेरे फूल हैं कम, कांटे हैं ज़्यादा, दामन में तेरे फूल हैं कम, कांटे हैं ज़्यादा, वादा तेरा वादा, वादा तेरा वादा, वादे पे तेरे मारा गया बंदा मैं सीधा सादा। आज की तारीख में पंजाब के ज़्यादातर किसानों की जुबां पर केजरीवाल जी के वादा खिलाफी की ही चर्चा है।
भगवंत मान सरकार को किसानों में फैल रहे गुस्सों का जब एहसास हुआ तो उसने अपनी सफाई में, उन्होंने अपनी सफाई में कहा कि मौजूदा सरकार ने वारंट नहीं जारी किए हैं और उन्हें नहीं पता कि वारंट कैसे जारी हो गए। दोस्तों, मान सरकार की ये सफाई वाकई चिंताजनक है। पहले से कहा जा रहा है कि केजरीवाल जी बस उनको गद्दी पर बिठाकर खुद delhi से शासन कर रहे हैं और यहाँ मान सरकार कह रही है कि उसे पता ही नहीं है कि किसानों के खिलाफ वारंट कैसे जारी हो गया। दोस्तों, किसी राज्य में 2000 से ज़्यादा किसानों की गिरफ्तारी का फरमान जारी हो जाए और उस राज्य की सरकार को पता ना हो कि वारंट कैसे जारी हो गए, इससे खतरनाक बात कुछ और हो ही नहीं सकती। मान सरकार ने इस वारंट के लिए पहले की कांग्रेस सरकार को कसूरवार ठहराने की भी कोशिश की है। माननीय केजरीवाल जी और उनके चरण पादुका के साथ पंजाब पर शासन कर रहे भगवंत मान जी की इस सफाई पर मेरी तरफ से नो कमेंट। मेरे दिल दिमाग में अभी आनंद बख्शी साहब और बालक केजरीवाल जी घूम रहे हैं। मैं अपनी तरफ से पता लगाने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या वाकई बख्शी साहब ने केजरीवाल जी को देखकर ही सच्चाई छुप नहीं सकती बनावट के उसूलों से और खुशबू आ नहीं सकती कागज़ के फूलों से वाला गाना लिखा था। अगर आप इस बाबत से मेरी कोई मदद कर सकें तो बड़ी कृपा होगी। वैसे पंजाब का जो खेत खलिहान है, इस वक्त कटाई आप देख सकते हैं कि गेहूं की हो गई है, लेकिन किसानों के बीच इस वारंट से, भगवंत मान के सरकार के इस वारंट से नाराज़गी बहुत ज़्यादा है। नमस्कार।